Welcome guys, तो आपको फिर से स्वागत है Real King Official में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आज का दिन का फर्स्ट आईपीएल मैच होने वाला है Sunrisers Hyderabad versus Rajasthan Royals के बीच में। भाई ये वीडियो में ना आपको डिटेल्स में बताऊंगा किसको किसको आज कैप्टन वाइज देना है सिंगल लीग में, ग्रैंड लीग में, किसको भाई ग्रैंड लीग में लेके जाना है। और भाई एक दो प्लेयर के बारे में मैं ऐसे बताऊंगा जिनका सिलेक्शन ना बहुत कम होगा, लेकिन वो अगर खेलेगा तो आपको एक तरफा विनिंग करवा सकता है सिंगल लीग में भी, ग्रैंड लीग में भी, ठीक है। हो सकता है आपके ओपोनेंट ना लेके आए उसको, लेकिन आप अगर लेके जाओगे तो आप इजीली विन कर जाओगे। तो वो कौन कौन सा प्लेयर है एंड किसको किसको आपको आज टीम में लेना है, लॉजिकली मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। आगे जो दो वीडियो मैंने बनाया था उस पर जो जो मैंने वीडियो में बोला है बिल्कुल वही वही हुआ है मैच में, ठीक है। जिसने भी वीडियो फॉलो किया है वो इजीली विन किया है, ठीक है। तो और, और इस वीडियो में भाई वन थाउजेंड का गिव भी है आपके लिए, वन थाउजेंड का गिव भी है। तो क्या करना होगा आगे, आगे, आगे मैं वीडियो में आपको बता दूंगा, ठीक है। फर्स्ट जो दो वीडियो मैं बनाया था वो भी दो वीडियो में गिव था, और फर्स्ट वाले को तो मैं दे दिया था, लेकिन सेकंड एंड थर्ड वीडियो में दो, दो क्वेश्चन मैंने पूछा था, दो क्वेश्चन का आंसर किसी ने नहीं दे पाया, ठीक है। तो आज इजी क्वेश्चन पूछूंगा ताकि आप इजीली दे सकते हो, ठीक है। लेकिन चीटिंग मत करना भाई, मैं देखा हूँ कि बहुत बंदे चीटिंग करता है कि अगर मैं पूछता हूँ कि भाई फर्स्ट इनिंग्स के बाद, मतलब फर्स्ट इनिंग्स में कितना स्कोर होगा, तो कोई बंदा आके फर्स्ट इनिंग्स के बाद आंसर दे रहा है, वो बोल रहा है कि मैं विनर हूँ। भाई देखो मुझे सब पता चलता है, ठीक है, कौन कब कमेंट करता है। तो भाई फर्स्ट इनिंग्स मतलब मैच शुरू होने से पहले आपका कमेंट करना होगा, अगर उसके बाद आप कमेंट करोगे तो आपका कमेंट नहीं, नहीं लेंगे मैं, ठीक है। तो वो मैं आगे पूछूंगा क्या क्वेश्चन है, बता देना आप कमेंट सेक्शन में। आपका आंसर अगर सही आएगा मैं आपको विनर बना दूंगा। अभी तक दो वीडियो का विनर इसलिए नहीं बनाया क्योंकि वो फर्स्ट इनिंग्स के बाद जाके आंसर दिया है, तो उनको विनर इसलिए नहीं बनाया, ठीक है। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। उसके पहले भाई जो भी अब तक टेलीग्राम से जुड़े नहीं है जुड़ जाना, लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, पिन करा हुआ। ऑलरेडी 73.5 के बंदे जुड़ चुका है भाई। टेलीग्राम में आपको मिलने वाला है आफ्टर लाइन फाइनल टीम, साथ ही साथ ऐसे विनिंग टीम और जो भी पिच रिपोर्ट वगैरह सब कुछ टेलीग्राम में दिया जाता है, ठीक है। कोई भी अपडेट आता है सब कुछ हम टेलीग्राम में प्रोवाइड करते हैं, तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलना, लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, पिन करा हुआ। एंड गिव अवे का विनर अपडेट में टेलीग्राम में भी देता हूँ, तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलना। तो चलिए गाइस मैच के बारे में थोड़ा सा आपको मैं बताता हूँ। तो ये मैच होने वाला है राजीव गांधी स्टेडियम हैदराबाद में। इस ग्राउंड में 2019 के बाद जितने भी मैचेस खेला गया भाई ज़्यादातर हाई स्कोरिंग मैचेस देखा गया है, 170 प्लस या फिर 180 प्लस रन हुआ है, और होप करते हैं इस मैच में भी हाई स्कोरिंग मैच देखा जाएगा। एवरेज जो बॉलर सबसे ज़्यादा विकेट लेता है इस ग्राउंड पे, leg break bowler, medium first bowler, first bowler. तो भाई देखो लेग ब्रेक के तो विकेट मिलता ही है टी ट्वेंटी I में, तो लेग ब्रेक को तो लेके चलना अपने टीम में, ठीक है। लास्ट दस मैच में 74 पेसर को विकेट मिला है, स्पिनर को मिला है 44। तो भाई आप देख सकते हो फर्स्ट इनिंग्स में 74, फर्स्ट इनिंग्स में ज़्यादा विकेट गिरता है और पेसर को ज़्यादा विकेट मिलता है क्योंकि वो डेथ में बॉलिंग करता है, ठीक है, और स्पिनर को भी विकेट मिलता है। हालांकि हाई स्कोरिंग मैचेस है तो कोशिश करना ज़्यादातर मैच ज़्यादातर बैट्समैन लेने, लेके जाने की कोशिश करना, ठीक है। दोनों टीम टोटल, चलो ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, ठीक है ऐसे। अच्छा चलो इस वेन्यू में, इस वेन्यू में टोटल 44 मैच खेला है और 30 मैच जीता है और बाकी लॉस किया है, ठीक है। और आरआर के टीम चार में दो मैच जीता है, दो मैच लॉस किया है, ठीक है। रिसेंट कुछ मैचेस के बारे में अगर बात करें तो भाई देख सकते हो आप हाई स्कोरिंग मैच यहाँ पे देखा जाता है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो होप करता है आज भी हाई स्कोरिंग मैच देखा जाएगा। और विकेट किसको किसको कितना मिला, स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में चार विकेट मिला, पेसर को छः विकेट, स्पिनर को, पेसर को तीन विकेट, स्पिनर को छः विकेट, पेसर को आठ विकेट, स्पिनर को चार विकेट। तो स्पिनर को भी विकेट मिलता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। प्रोबेबल एक से होने वाला सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से अभिषेक शर्मा, मयंक अग्रवाल, राहुल त्रिपाठी, हैरी ब्रुक, उपेंद्र यादव, वॉशिंगटन सुंदर, भुवनेश्वर कुमार, नटराजन, उमरान मालिक, आदिल राशिद, कार्तिक त्यागी, शायद यही होने वाला है प्लेइंग इलेवन। इनके तरफ से स्ट्राइकर बॉलर कौन कौन सा है, भुवनेश्वर कुमार, उमरान मालिक, कार्तिक त्यागी। डेथ्स में कौन बॉलिंग करेगा, उमरान मालिक, भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन, ठीक है। यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है आज के मैच के लिए वॉशिंगटन सुंदर, उमरान मालिक एंड आदिल राशिद, ठीक है। ये तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है बॉलिंग के तौर पर। बैट्समैन पे भाई अगर इनके टीम फर्स्ट में बैटिंग करता है तो हैरी ब्रुक आपके लिए एक डिफरेंशियल प्लेयर हो सकता है, इनका सिलेक्शन भी कम है। तो अभी देख लेते हैं प्लेयर स्टैट्स एंड उनका रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं। अभिषेक शर्मा रिसेंट में बहुत अच्छा खेला है और आरआर के विरुद्ध तीन मैच में थर्टी किया, इस वेन्यू में दो मैच में सात रन प्लस एक विकेट लिया है। आईपीएल में ओवरऑल थर्टी सिक्स मैच में ट्वेंटी थ्री का बैटिंग का एवरेज प्लस सात विकेट। लास्ट जो सेशन हुआ था उस पर फोर्टीन मैच में थर्टी का बैटिंग का एवरेज और बॉलिंग किया नहीं है, ठीक है। तो लास्ट सेशन काफ़ी अच्छा गया इसका और बैट्समैन भी ठीक ठाक है और बैट्समैन के लिए भाई ये पिच मदद करता है तो अभिषेक शर्मा को आप लेके जा सकते हो। मयंक अग्रवाल आरआर के विरुद्ध थर्टी वन का एवरेज है, इस वेन्यू में ट्वेंटी वन का एवरेज है और आईपीएल में ओवरऑल ट्वेंटी टू का एवरेज है। लास्ट सेशन में भाई तेरह मैच वन नाइन्टी सिक्स किया था, तो बढ़िया बैट्समैन है, चाहो तो ले सकते हो। राहुल त्रिपाठी, इन तीनों में से किसी दो को लेके चलना आप, ठीक है। राहुल त्रिपाठी का लास्ट सेशन भाई बहुत ही बढ़िया गया है, थर्टी सेवन का बैटिंग का एवरेज था और आरआर के विरुद्ध ट्वेंटी थ्री का एवरेज है और इस वेन्यू में सात का एवरेज। हालांकि दोनों का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड भी उतना अच्छा नहीं है और इस वेन्यू में भी रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये ना फॉर्म से गुजर रहा है और लास्ट सेशन में काफ़ी अच्छा गया है, तो आप लेके जा सकते हो, इंपॉर्टेंट होने वाला है। हैरी ब्रुक, हैरी ब्रुक भाई चार मैच में दो बार अच्छा खेल कर रहा है, आईपीएल अभी तक खेला नहीं है, लेकिन बढ़िया बैट्समैन है, हार्ड हिटिंग करता है, अगर खेलेगा आपको एक तरफा मैच लेके दे सकता है।
उपेंद्र यादव भाई आपके लिए एक ट्रम्प पिक साबित हो सकता है अगर इनके टीम फर्स्ट में बैटिंग करता है तो। भाई ये प्लेयर ना रिसेंट फॉर्म बहुत ही बढ़िया जा रहा है इसका, आईपीएल अभी तक खेला नहीं है, इंटरनेशनल भी खेला नहीं है, तो आपको शायद नहीं पता है इसके बारे में उतना, लेकिन बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। आप लेके जा सकते हो as a differential pick single league में भी एंड ग्रैंड लीग में भी। वॉशिंगटन सुंदर भाई आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, बैटिंग भी ये करके देगा, बॉलिंग भी आपको करके देगा। पाँच या छः नंबर पर बैटिंग करके देगा, बॉलिंग भी तीन या चार ओवर करके देगा। एज अ कैप्टन वाइस भी आप इसको दे सकते हो। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखा जाए तो पाँच मैच में सेवेंटी फाइव रन, इस वेन्यू में तीन मैच में एक विकेट लिया है। आईपीएल में ओवरऑल फिफ्टी वन मैच में thirty three wicket plus three hundred eighteen run, last session नौ मैच में एक सौ एक रन और छः विकेट भी इसके नाम है। तो ये एक डिफरेंशियल पिक आज आपके लिए होना चाहिए and as a captain match भी आप इसको दे सकते हो। भुवनेश्वर कुमार टीम का कैप्टन है और रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं जा रहा है। लास्ट सेशन चौदह मैच में बारह विकेट इसके नाम है। हेड टू हेड रिकॉर्ड चौदह मैच में चौदह विकेट, इस वेन्यू में थर्टी एट मैच में थर्टी सेवन विकेट। टीम का कैप्टन है, अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है फिर आप ट्राई कर लेना, अदरवाइज ड्रॉप कर सकते हो। उमरान मलिक एक डिफरेंशियल पिक आपके लिए ये भी हो सकता है। विकेट टेकर बॉलर है, आईपीएल में सत्रह मैच में ट्वेंटी फोर विकेट इसके नाम है। लास्ट सेशन ट्वेंटी टू विकेट मिला था, ठीक है। बढ़िया बॉलर है, अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है तो जरूर लेके चलना, क्योंकि डेथ में भी बॉलिंग करने आएगा और शुरुआत में भी बॉलिंग करने आएगा। टी रतनंजन नटराजन काफ़ी दिनों से क्रिकेट से बाहर है, लेकिन लास्ट ईयर काफ़ी अच्छा गया था, ग्यारह मैच पे एटीन विकेट, लेकिन अभी बहुत दिनों से बाहर है तो हो सकता है उतना अच्छा परफॉर्म ना कर पाए, तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना एक दो टीम में। कार्तिक त्यागी भाई इसका ना रिसेंट फॉर्म बहुत ही बढ़िया जा रहा है, लेकिन आईपीएल में इसका फॉर्म कुछ खास नहीं है, सोलह मैच में ओनली चार विकेट इसके नाम है। लेकिन अगर रिसेंट फॉर्म देखा जाए दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तो रिसेंट फॉर्म के अनुसार अगर आप लेके जाना चाहते हो तो ले सकते हो कार्तिक त्यागी को। कैप्टन वाइज का ऑप्शन होने वाला है आपके लिए सिंगल लीग ग्रैंड लीग के लिए। राहुल त्रिपाठी आता कैप्टन वाइज अच्छा ऑप्शन होने वाला सिंगल लीग ग्रैंड लीग के लिए। हैरी ब्रुक आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइज का बढ़िया ऑप्शन होने वाला है। Washington Sundar single league grand league दोनों के लिए कैप्टन वाइज का अच्छा ऑप्शन है। उमरान मलिक भी अच्छा ऑप्शन है एज अ कैप्टन वाइज। और यहाँ से आदिल राशिद भी खेल सकता है। आदिल राशिद का रिकॉर्ड देख लो भाई, हेड टू हेड रिकॉर्ड एक मैच में जीरो विकेट इस वेन्यू में, एक मैच खेला जीरो विकेट इसके नाम है। रिसेंट फॉर्म देखा जाए एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, चार विकेट। भाई लेग स्पिनर को मदद है, टी ट्वेंटी में ओवरऑल लेग स्पिनर को विकेट मिलता है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना। और अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है तो इसको लेके जा सकते हो आप अगर खेलेगा तो, ठीक है। और भी काफ़ी सारे प्लेयर है, अगर खेलेगा मैं आपको टेलीग्राम में स्टार्स भेज दूंगा। राजस्थान रॉयल्स का प्रोबेबल एक्से होने वाला है Jos Buttler, Jaiswal, Padikkal, Samson, Riyan Parag, Shimron Hetmyer, Ashwin, Kuldeep Sen, Trent Boult, Yuzvendra Chahal, Obed McCoy. Striker bowler कौन कौन सा है? Kuldeep Sen, Trent Boult. Death में कौन बॉलिंग करने आएगा? ट्रेंट बोल्ट, ओ मैकमोय, कुलदीप सेन, ठीक है। कुलदीप सेन का भाई बहुत बढ़िया पेस है, तो इनके तरफ से जो प्लेयर खेलेगा उनका देख लेते हैं। जॉस बटलर भाई बढ़िया फॉर्म से गुजर रहा है और आपको भी पता है काफ़ी दिनों से बहुत बढ़िया फॉर्म से गुजर रहा है, ठीक है। इस महीने में आठ का रिकॉर्ड है और S R H against S R H twenty three का बैटिंग का एवरेज है। लेग स्पिन पे फंसता है और लास्ट सेशन में 57 का बैटिंग का एवरेज है। आप चाहो तो एज कैप्टन मैच भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन हेड टू हेड इस वेन्यू में रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, लेकिन बैटिंग फ्रेंडली पिच है तो हो सकता है जॉस बटलर अच्छा खेले, तो आप लेके जा सकते हो, एज कैप्टन मैच भी ट्राई कर सकते हो। जायसवाल का रिकॉर्ड देखा जाए रिसेंट फॉर्म बारह, one forty six, seventy three not out, चार रन। लास्ट सेशन 25 का बैटिंग का एवरेज था, 23 का आईपीएल का ओवरऑल एवरेज है। SRH के विरुद्ध 23 का बैटिंग का एवरेज है। भाई देखो ये ना एक टिकाऊ बैट्समैन है, लाइक, रहाणे जैसा बैट्समैन या फिर राहुल द्रविड़ जैसा बैट्समैन जो भाई बड़ा पारी खेलता है लेकिन उतना चार या छक्का नहीं मारता है, ठीक है। तो ज़्यादा रन बनाएगा भी तो भी ज़्यादा पॉइंट आपको नहीं देगा क्योंकि बाउंड्रीज कम मारता है। देवदत्त पाडिक्कल भाई 22 का लास्ट सेशन का एवरेज था, ओवरऑल 28 का बैटिंग का एवरेज है और इस तरह के विरुद्ध 25 का एवरेज है। बढ़िया बैट्समैन है, चाहो तो ले सकते हो। संजू सैमसन टीम का कैप्टन है। ये ना भाई एक ऐसा बैट्समैन है जो अपने पारी को बड़ा नहीं कर सकता, मतलब अच्छा खेलता है, ठीक है, थर्टी फोर्टी रन इजीली बना देगा आपको, लेकिन उस पारी को बड़ा नहीं कर पाता है। लेकिन बढ़िया बैट्समैन है, इस वेन्यू में बढ़िया रिकॉर्ड 77 का है और एट टू एट रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा एवरेज 45 का है। टीम का कैप्टन भी है तो ज़रूर लेके चलना इसको। रियान पराग 17 match 183 run last session में था और आईपीएल में ओवरऑल 47 मैच 522 रन है और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देखा जाए 29 का है। अगर इनके टीम फर्स्ट में बैटिंग करता है तो इसको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। हो सकता है सिमरन हेटमायर इसके ऊपर है, तो सिमरन हेटमायर आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक होना चाहिए क्योंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, इस ग्राउंड पे भी अच्छा खेला है और लास्ट सेशन में 44 का एवरेज था। सिमरन हेटमायर का रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक सा जा रहा है, तो ये अगर ऊपर बैटिंग करने आएगा लाइक 4 या 5 नंबर पे, फिर आप इसको ले सकते हो। रविचंद्रन अश्विन 17 मैच में 12 विकेट, इस वेन्यू में 6 मैच में 5 wicket, head to head record देखा जाए 17 मैच में 10 विकेट, तो उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, ड्रॉप कर सकते। ट्रेंट बोल्ट अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है तो एज अ कैप्टन वाइज भी इसको आप दे सकते हो क्योंकि डेथ में भी बॉलिंग करने आएगा, साथ ही साथ ये आपको शुरुआत में भी बॉलिंग करके देगा, ठीक है। और एक बात मैं बताना चाहता हूँ भाई, आप चाहो तो कैप्टन वाइज भी नहीं दे सकते हो क्योंकि देखो ट्रेंट बोल्ट क्या बॉलिंग करता है डेथ में आके, ट्रेंट बोल्ट ज़्यादा कोशिश करता है यॉर्कर मारने के लिए, तो यॉर्कर में ज़्यादा विकेट नहीं गिरता, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। विकेट कौन से बॉल पर गिरता है, विकेट भाई डेथ में जो स्लोअर ज़्यादा करता है उनको विकेट ज़्यादा मिलता है क्योंकि बैट्समैन मारने जाता है और बाउंड्री क्लियर नहीं कर पाता है। लेकिन ट्रेंट बोल्ट क्या बॉलिंग करता है, यॉर्कर बॉलिंग करता है, इसको अगर विकेट मिलेगा तो L B W and Boult का विकेट मिलेगा, ठीक है। लेकिन बढ़िया बॉलर है, आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन मैं आपको वो बता दिया है कि भाई देखो स्लोअर जो बॉलिंग करते हैं उनको विकेट मिलने का चांसेस ज़्यादा रहता है। युजवेंद्र चहल, युजवेंद्र चहल भाई मिस्टर आईपीएल भी आप कह सकते हो, जो भी मैच खेलता है अपना छाप छोड़ता है, ठीक है, तो आप ज़रूर लेके चलना इसको खेलेगा तो। कुलदीप सेन, भाई कुलदीप सेन का रिसेंट फॉर्म बहुत ही बढ़िया जा रहा है। देखो भाई ये ना इसको ना आज नहीं लेके आएगा ज़्यादा बंदे, इसको ज़रूर लेके चलना अपनी टीम में। मैकमॉय भी, ये भी आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक होना चाहिए। लास्ट सेशन में 7 मैच में 11 विकेट इसके नाम है। हालांकि रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं जा रहा, लेकिन एक विकेट टेकर बॉलर है, जो मैंने पहले, पहले ही बता दिया कि भाई लास्ट में जो स्लोअर बॉलिंग करता है उनको विकेट मिलने का चांसेस ज़्यादा रहता है, और मैकमॉय लास्ट में अगर बॉलिंग करने आएगा तो स्लोअर बॉलिंग करता ही है, ठीक है।
तो आप इसको ले सकते हो एज अ डिफरेंशियल पिक। तो यह इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा होने वाला है आपके लिए भाई? जॉस बटलर होने वाला है, देवदत्त पाडिकल, संजू सैमसंग, फिर यहाँ से ट्रेंट बोल्ट, युजवेंद्र चाहल, कुलदीप सेन, मैकमो, ये चार में से किसी दो या तीन को आप ले सकते हो, ठीक है। बेंच पे भी काफ़ी सारे प्लेयर है, अगर कोई खेलता है मैं आपको स्टार्स टेलीग्राम में भेज दूंगा। प्लेयर बैटल देख लेते हैं भाई। सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से अग्रवाल, अग्रवाल को चाहल आउट किया है 47 बॉल पे, 6 बार आउट किया भाई। चाहल बहुत बढ़िया करता है अजन-, अग्रवाल के विरुद्ध। अश्विन ने आउट किया 39 बॉल पे 3 बार। फिलिप्स को आउट किया मैकमो ने 2 बार 33 बॉल पे। उज-, युजवेंद्र चाहल, त्रिपाठी और समात को आउट किया 4 बॉल पे 2 बार आउट किया समात को, <clears throat> Tripathi का आउट किया 37 बॉल पे 1 बार। अश्विन ने त्रिपाठी को आउट किया 19 बॉल पे 1 बार। सुंदर को बोल्ट ने आउट किया 15 बॉल पे 1 बार। त्रिपाठी को बोल्ट ने आउट किया 15 बॉल पे 1 बार और हेल-, होल्डर ने आउट किया 1 बार। तो भाई आप देख सकते हो युजवेंद्र चाहल का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है इनके अगेंस्ट और बोल्ट भी अच्छा खेलता है। राजस्थान की तरफ से सैमसंग का आउट किया भुवनेश्वर कुमार ने 85 बॉल पे 3 बार, अच्छा खासा रन भी बनाते हैं उसके बॉल पर। और अखिल हुसैन जो कि तीन बॉल, तीन बॉल पे 2 बार आउट किया है जेसन होल्डर को। बटलर को आदिल रशीद ने आउट किया 37 बॉल पे 1 बार। उमरान मलिक ने देवदत्त पाडिकल को आउट किया 23 बॉल पे 1 बार। भुवनेश्वर कुमार ने 1 बार आउट किया है। हिटमायर को भुवनेश्वर कुमार ने 1 बार आउट किया है। तो आप यहाँ से देख सकते हो प्लेयर बैटल, वॉशिंगटन सुंदर ने 18 बॉल पे 1 बार आउट किया है। यहाँ से भाई जो जॉस बटलर है वो लेग स्पिन पे फंसता है, ठीक है। अगर आदिल रशीद खेलेगा फिर आप जॉस बटलर को एज अ कैप्टन वाइज ट्राई भी कर सकते हो, अगर ना भी कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि लेग स्पिन पे ज़्यादातर आउट होता है। अगर आदिल रशीद नहीं खेलते तो आग बंद करके आप जॉस बटलर को एज अ कैप्टन वाइज ट्राई कर सकते हो। तो लगभग प्लेयर बैटल एंड सब कुछ मैच के बारे में डिटेल्स मैंने बता दिया है। अभी मैं आपको डेमो टीम के बारे में दिखाऊंगा। उसके पहले भाई गिव अवे विन करने के लिए आपको क्या करना है, गिव अवे विन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस भाई आपको एक, एक प्यारा सा कमेंट करना होगा, ठीक है, प्यारा सा कमेंट करना होगा, जिसका कमेंट मुझे अच्छा लगेगा मैं उसको विनर बनाऊंगा, ठीक है। तो चलिए डेमो टीम के बारे में आपको दिखाता हूँ। तो गाइस देखो अभी के लिए मेरा टीम यही है, Sanju Samson, Jos Buttler, Agarwal, Tripathi, Brook, Padikkal, Sundar, Chahal, Malik, Kuldeep Sen, अल-, अ, आदिल रशीद को मैंने रखा है, ठीक है। सैमसंग को मैंने कैप्टन दिया, बढ़िया फॉर्म से गुजर रहा है। सुंदर को मैंने वाइस कैप्टन दिया क्योंकि इसको बैटिंग भी करना होगा। और, और एक बात, अगर आदिल रशीद नहीं खेलते तो भाई आप जॉस बटलर को आंख बंद करके एज अ कैप्टन वाइस ट्राई कर लेना, ठीक है। आदिल रशीद को मैंने लिया है क्योंकि वो शायद खेल सकता है, इसलिए मैंने उसको कैप्टन वाइस दिया नहीं है। लेकिन अगर आदिल रशीद खेलता है, नहीं खेलता है तो आप जॉस बटलर को एज अ कैप्टन वाइस दे सकते हो। और, और एक बात भाई, जो भी अभी तक Choice11 में खेलना नहीं चालू किए हो, खेलना चालू कर दो। डेली आपको आईपीएल में गिव अवे मिलेगा, साथ ही साथ लेस कंपटीशन, लेस एंट्री भी, सब कुछ आपको यहीं पे देखने को मिलेगा, ठीक है।
देखो तो ये मेरा अभी के लिए टीम है, ये मेरा फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम मिलेगा आफ्टर लाइन आपको टेलीग्राम में, तो उसका लिंक मैं आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, पिन करा हुआ, तो वहाँ से ज्वाइन हो सकते हो। एंड भाई गिव भी क्वेश्चन, गिव का जो क्वेश्चन है वो मैंने बीच में पूछा है, क्या करना होगा वीडियो के बीच में मैंने बता दिया, ठीक है। तो जाओ एंड वीडियो को पूरा देखो, आपको सब कुछ मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। बाय।